Hello friends, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. आज अपन डीसीएम नंबर 39 लगभग आखिरी पड़ाव पे अपन बेटा पहुंच चुके हैं। इकोलॉजी का पेपर बहुत अच्छा, NCERT based scoring paper, one to one एक एक एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट सारा बेटा एनसीईआरटी बेस्ड पेपर। आपने बहुत अच्छे से इसको सॉल्व किया होगा, बहुत अच्छे से आपके पेपर दिया होगा। I think कोई भी आपकी दिक्कत आई नहीं होगी, बहुत बढ़िया आपके पेपर हो रहे थे, बहुत अच्छा आप परफॉर्म कर रहे हो। 17 जुलाई को अपन NEET जो है उसको फाइनल शेप देने में लगे हुए हैं। बहुत अच्छी प्रिपरेशन आप बॉस के नेतृत्व में कर रहे हो, आप कैंप भी ज्वाइन कर रखा है, आप रेगुलर डीसीएम दे रहे हो, इसके बाद आपके दंगल चलेगा, तो सारे टेस्टों को आप बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहे हो। आज आपने दिया डीसीएम नंबर 39 और आपके टॉपिक था बॉटनी का इकोलॉजी, जो कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता है। 7 से 10 क्वेश्चन आपके कवर करता है और I think her question NCERT से फेम किया हुआ था, तो आपका पेपर जो है वो बेटा बहुत अच्छा हुआ होगा। फिर भी कोई छोटा मोटा डाउट आपका रह गया है तो उसको अपन क्लियर करते हैं। चलो बेटा बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो यहां आपके दिया हुआ है फर्स्ट क्वेश्चन में आपके क्या कह रहा है ये, many zooplanktons species in lakes and ponds are known to enter diapause, it represents. भाई आपके क्या है, जो भी आपके क्या है डायापोज जो होती है बेटा, डायापोज जो है वो आपके क्या है, सस्पेंडेड डेवलपमेंट की आपके क्या है एक फेज है। सस्पेंड डेवलपमेंट की आपके क्या है फेज, ठीक है। तो ये सस्पेंड डेवलपमेंट की आपके क्या होगी, फेज होगी, निलंबित परिवर्धन की एक आपके क्या है बेटा अवस्था है। तो यहां डायपॉज जो है वो निलंबित परिवर्धन की अवस्था है या सस्पेंडेड डेवलपमेंट की क्या है फेज है। तो यहां आंसर बेटा चला जाएगा आपके कौन सा बेटा जी, थर्ड। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड जो है वो आपको क्या कह रहा है, देखो जब जनसंख्या धारण क्षमता पर पहुंच जाती है, यानी कि आपसे पूछ रहा है क्या, जब आपके पॉपुलेशन जो है वो आपके कैरिंग कैपेसिटी पे पहुंच जाएगी, when population reaches carrying capacity then, जब पॉपुलेशन जो है वो कैरिंग कैपेसिटी पे जब आपके पहुंच जाती है तो बेटा आपके क्या होता है, यहां देखो, यहां आप कहोगे मॉर्टेलिटी, क्या है मॉर्टेलिटी जो है वो आपकी बर्थ रेट की आपके क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। तो यहां आपके क्या है डेथ बराबर आपके हो जाएंगे क्या, बर्थ, यानी कि जन्म और मृत्यु जो है वो धारण क्षमता पे आपके क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो ऐसा आपके यहाँ किसमें दे रखा है बेटा, फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, तो यहाँ आंसर आपके चला जाएगा क्या, फर्स्ट। ठीक है बेटा, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड, पारिस्थितिकी जीव स्तर पर व्याख्या करती है, ecology at organismic level describes. सीधी एनसीईआरटी में लाइन दे रखी है कि ऑर्गेनिज्म लेवल पर जो आपके क्या है इकोलॉजी है, ऑर्गेनिज्म लेवल पर जो आपके क्या है इकोलॉजी है, वो आपके कैसी है, ये आपके व्याख्या करती है कि किसकी, फिजियोलॉजी की। यही आपके क्या है, ऑर्गेनिज्म लेवल पर ये आपकी कैसी है बेटा, फिजियोलॉजिकल। तो यहाँ आंसर चला जाएगा आपके किसके, जीव के शरीर क्रिया विज्ञान की, या अपन कहें क्या, फिजियोलॉजी ऑफ ऑर्गेनिज्म। तो ऑर्गेनिज्म लेवल पे इकोलॉजी जो है वो डिस्क्राइब करती है किसको, फिजियोलॉजी को। तो थर्ड का बेटा आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, हाँ जी बेटा, देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दिया गया है आपको how many statements are incorrect. तो क्या छांटना है आपको, इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन से हैं। ठीक है, आपको बात करनी है क्या की, इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स की। ठीक है, अब इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स में आप कहोगे predators help in the control of prey population. तो प्रीडेटर्स जो है वो आपके किसकी, जो भी आपके प्रे पॉपुलेशन है उसको आपके क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो फिर आपको इनकरेक्ट पूछा है तो ये तो आपके क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अगर अपन बात करें तो ये तो आपके क्या है, करेक्ट है। फिर है pyramid of biomass is always upright. नहीं, ऑलवेज अपराइट नहीं होते। जैसे आप एक फूड चेन ले लो, आपके क्या हो गया, फाइटोप्लैंक्टन हो गया, जू प्लैंक्टन हो गया, स्मॉल फिश हो गई और आपके क्या हो गई, लार्ज फिश। तो यहाँ बायोमास का पिरामिड लोगे तो आपके कैसा आएगा, इन्वर्टेड। तो ये स्टेटमेंट जो है वो बेटा आपके क्या है, रॉन्ग है। फिर आप कहोगे commensalism is a type of interaction in which both species benefited. नहीं, बोथ बेनिफिटेड नहीं होती, ये आपके कैसा होता है, प्लस जीरो टाइप का। ठीक है, तो ये भी बेटा आपके क्या हो गया, रॉन्ग। नेक्स्ट अपन बात करें mutualism is a type of interaction in which physical contact required between the two species. ये भी सही है, यहाँ फिजिकल कॉन्टेक्ट जो है वो आपके क्या होता है, रिक्वायर्ड रहता है। प्रोटोकॉपरेशन इज ए ऑब्लिगेटरी, नहीं, ऑब्लिगेटरी नहीं है, नॉन ऑब्लिगेटरी आपके क्या है, रिलेशनशिप है। तो यहाँ आपके क्या है, ए और डी आपके क्या है, सही है। बी, सी और ई आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपसे क्या पूछें, इनकरेक्ट पूछें, तो इनकरेक्ट आपके कितने हो जाएंगे बेटा, थ्री। यहाँ थ्री जो है वो आपके क्या है, इनकरेक्ट। ओके बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां आपके दे रहा है, देखो क्या कह रहा है ये, जीवों के लिए जीवन वृत्त विभिन्न विभिन्नताएं आवश्यक हैं क्यों? Variation of life history are necessary for the organism because, ये कह रहा है वेरिएशंस जो होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए क्यों जरूरी हैं, क्यों आवश्यक हैं? जैव विभव को बनाए रखने के लिए, टू मेंटेन बायोटिक पोटेंशियल, बिल्कुल सही है, बायोटिक पोटेंशियल को मेंटेन रखने के लिए आपके क्या होती हैं, एसेंशियल होती हैं। क्यों? जैसे जैसे आपके क्या है वेरिएशंस आती हैं, न्यू न्यू कैरेक्टर्स आपके क्या होते हैं पॉपुलेशन में ऐड होते हैं, तो बिल्कुल सही हो जाएगा ये। For growth of population, population की ग्रोथ के लिए भी आपके क्या है, आगे डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए भी वेरिएशंस जो हैं वो आपके क्या हैं, जरूरी हैं। For adaptation in environment, environment में आपके एडेप्टेशन जो है उसके लिए भी आपके क्या रहेंगी, जरूरी रहेंगी। तो यहाँ आंसर आ जाएगा आपके क्या, more than one are correct, यानी कि एक से ज्यादा यहाँ आपके क्या है, सही है। आंसर यहाँ चला जाएगा आपके क्या, फोर्थ।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो छठा क्वेश्चन, छठे क्वेश्चन में आप क्या कहोगे, देखो उत्तरोत्तर पोषक स्तरों में ऊर्जा के स्थानांतरण का मुख्य सान्याल है, major conduit of energy transfer in successive trophic level. तो सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल पे आपके क्या है, मुख्य सनाल जो होगा वो आपके कौन हो जाएगा बेटा, प्रीडेशन। प्रीडेशन के थ्रू आपके क्या है, जो भी आपके क्या है एनर्जी का पोषक स्तरों में आपके क्या होता है, स्थानांतरण होता है। तो मुख्य मुख्य कॉन्डिट्यूट जो है, चीफ कॉन्डिट्यूट या अपन कहें मुख्य संन्याल जो है वो प्रीडेशन या फिर आपके क्या है, परभक्षण। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आप क्या कहोगे, सेवंथ क्वेश्चन, सेवंथ क्वेश्चन में आप क्या कहोगे बेटा, ऑफ्रिस एक भूमध्य सागर आपके क्या है, ऑर्किड में परागण आपके क्या होता है, संपन्न होता है। Pollination in Ophrys a Mediterranean orchid occurs by, तो इसमें आपके किसके द्वारा होता है बेटा, सबको पता है, सुडो कॉपुलेशन के द्वारा ये आपके क्या करते हैं, पॉलिनेशन करते हैं। छदम मैथुन क्रियाविधि से या कीट द्वारा ये आपके क्या है, सुडो कॉपुलेशन का यूज करते हैं कीट से, उसके द्वारा ये आपके क्या करवाते हैं, पॉलिनेशन। तो सात, सात जो है उसमें आपके आंसर आ जाएगा बेटा कौन सा, तीन। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो जीवित जीवों का एक मूलभूत निके है, a fundamental niche of living organism. देखो बेटा इसमें आपके क्या कहोगे, दो चीजें आती हैं, हैबिटाट जो है वो तो आपके किसी भी जीव का आपके क्या होता है, एरिया होता है जहां वो रहता है, तो इसको अपन क्या बोलते हैं, एड्रेस। फिर आप कहते हो निके, निके जो है किसी भी ऑर्गेनिज्म का क्या होता है, फंक्शनल कंट्रीब्यूशन। क्या होता है, फंक्शनल कंट्रीब्यूशन। क्या होता है, फंक्शनल कंट्रीब्यूशन, जिसको अपन कहते हैं क्या, प्रोफेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। क्या बोलोगे इसको आप, प्रोफेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। तो ये आपके क्या है, समुदाय में जीव का व्यवसाय अथवा इसकी आपकी क्या हो जाएगी, क्रियात्मक भूमिका। तो आठ जो है उसका आंसर आपके हो जाएगा क्या, सेकंड, प्रोफेशन और fundamental contribution of organism in community. तो कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा, सेकंड। नेक्स्ट अपन बढ़े, एक जीव विज्ञानी ने किसी एक क्षेत्र में चूहों की समष्टि का क्या किया, अध्ययन किया। ये आपके रैट की पॉपुलेशन की आपके क्या कर रहा है, स्टडी कर रहा है। यहाँ बर्थ जो है भाई, यहाँ बर्थ जो है आपके वो आपके कितने हैं, बर्थ जो है वो आपके कितने हो जाएंगे, बर्थ जो है वो आपके कितने दे रखे हैं बेटा, बर्थ आपको दे रखे हैं 250, ठीक है। डेथ जो है वो आपको दे रखी है कितनी, 240। मॉर्टेलिटी जो है वो आपकी कितनी है, 240। आई जो है वो आपके दे रखा है कितना, 20, और अपन कहें क्या, ई जो है वो आपके दे रखा है कितना, 30। तो आपकी क्या होती है, एन टी प्लस वन आपके कितना हो जाएगा, देखो 250, बी प्लस आपके क्या होता है भाई, बी प्लस आपके क्या है, आई, माइनस आप कर दें क्या, डी प्लस ई, ठीक है। तो बी प्लस ई यानी कि आपके कितना हो जाएगा, 250 प्लस 20, यहां आपके कितना हो जाएगा 240 प्लस 30। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो दोनों ही आपके कितने हो रहे हैं 270 270, तो 270 270 तो रेशियो आपके क्या आ गया, बराबर आ गया। तो यहाँ पॉपुलेशन में इंक्रीज जो होगा वो आपके क्या आएगा, शून्य आएगा, यानी कि आपके क्या आएगा, जीरो। ओके बेटा, तो यहाँ आपके आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, आंसर जो है वो आपके हो जाएगा क्या, शून्य। यहाँ आंसर जो आपके आएगा वो आपके क्या आएगा, शून्य, क्या आ जाएगा, जीरो। तो नाइन्थ का आपके क्या हो जाएगा, फोर। नेक्स्ट जो है वो अपन कहें क्या, टेंथ। टेंथ देखो आपके बेटा ये क्या कह रहा है, Field experiment on rocky sea coast of Scotland where larger barnacle Balanus dominates the intertidal area and remove the smaller barnacle Chthamalus. This happened due to, ये आपके कौन से इंटरेक्शन में थे बेटा चैथमेलस, जो आपके लार्ज चैथमेलस जो है वो आपके किसमें, कंपटीशन के थ्रू बेटा आपके किसमें, इंटरटाइडल रीजन जो है उसमें स्मॉलर बार्नेकल चैथमेलस को आपके क्या कर देता है, बाहर कर देता है। तो ये किसके कारण होगा, प्रतिस्पर्धा के कारण, यानी कि आपके किसके कारण, कंपटीशन के कारण। तो यहां आपके क्या जाएगा आंसर, कंपटीशन। नेक्स्ट जो है बेटा वो है, यदि दो जीव जो हैं वो आपके समान संसाधनों हेतु प्रतिस्पर्धा करते हैं, विभिन्न चारण प्रारूप तथा खाद्य हेतु विभिन्न समय के चयन द्वारा प्रतिस्पर्धा से बचा जा सकता है। यह है, if two species compete for same resources, avoid competition by choosing different times for feeding और डिफरेंट foraging pattern। तो इसको अपन क्या कहते हैं बेटा, रिसोर्सेज पार्टीशन। क्या कहते हैं इसको भाई, आपके क्या है, वेरियस जो भी आपके क्या है फीडिंग हैबिटेट को चेंज करना या फीडिंग टाइम को आपके क्या करना, चेंज करना, जिससे कंपटीशन बेटा आपके क्या हो, कम हो। इससे आप कंपटीशन को कम कर रहे हो तो इसको अपन कहते हैं क्या, रिसोर्सेज पार्टीशन। क्या कहते हैं, रिसोर्सेज पार्टीशन। और अगर आप जो भी आपके क्या है डोमिनेंट स्पीसीज है उसको वहां से बाहर निकाल देते हो तो इसको आप कह देते हो क्या, कॉम्पिटिटिव रिलीज। ठीक है, तो यहां आंसर जो आएगा वो आपके आएगा रिसोर्सेज पार्टीशन। कौन सा जाएगा बेटा, रिसोर्सेज पार्टीशन। देखो हर क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी से फ्रेम किया गया है और आपके क्या है बिल्कुल एग्जाम के हिसाब से आपके क्या है फेम है। फिर आप कहोगे thick cuticle, succulent and scotoactive stomata, CAM photosynthesis and conversion of leaves into spines are some of the important characters of. बेटा ये सारे के सारे एडेप्टेशंस जो हैं वो आपके किसको कम करने के लिए होते हैं, वाटर लॉस को आपके क्या करने के लिए, वाटर लॉस को आपके डिक्रीज करने के लिए और रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस को इंक्रीज करने के लिए, जो आपके, जो कि आपके किसमें पाए जाते हैं बताओ, ये सारे के सारे कैरेक्टर जो आप देख रहे हो वो आपके किसमें मिलेंगे बताओ, थिक क्यूट, सॉरी भाई ये सारे के सारे जो कैरेक्टर हैं, जैसे आपके थिक क्यूटिकल, सकन स्टोमेटा, स्कोटो स्केटिव स्टोमेटा, भाई आपके थिक क्यूटिकल हो, सकन और स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा हैं, ये वाटर लॉस को आपके क्या कर देंगे, कम कर देंगे। तो it means ये जो एडेप्टेशन हुआ वो आपके कैसा हुआ, जीरोफिटिक एडेप्टेशन, मरुद्भिदों के ये आपके क्या है बेटा, एडेप्टेशन है, ठीक है। तो यहां अगर अपन बात करें तो आंसर जो है ये आपके किसके हो जाएंगे, जीरोफाइट्स के, यानी कि आपके किसके, मरुद्भिदों के आपके क्या हैं, एडेप्टेशंस। नेक्स्ट अगर अपन बात करें, तुंगता रोग बेचैनी, थकान तथा हृदय स्पंदन संकलित करता है, जिसका कारण है altitude sickness which include nausea, fatigue and heart palpitation occurs due to. भाई आप क्या है, जैसे जैसे आप कहां जाओगे, ऊंचाई पे जाओगे तो आपको क्या मिलेगी, एल्टीट्यूड सिकनेस मिलेगी। एल्टीट्यूड सिकनेस में आप बेटा क्या कहोगे, जैसे जैसे अपन ऊंचाई पे जाते हैं तो आपके क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो आपके क्या होता जाता है, कम होता जाता है, जिसके कारण आपको क्या है, ये कैरेक्टर्स आते हैं, जैसे कि आपके नोजिया, फैटिक, हार्ट पैल्पिटेशन, जिसको अपन कहते हैं क्या, एल्टीट्यूड सिकनेस। तो ये आपके क्यों होती है, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण। और ये लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपके कहां होता है, हाइट पे। तो low atmospheric pressure at high altitude, जैसे ही आप हाई एल्टीट्यूड पे जाओगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा और आपको आएगी एल्टीट्यूड सिकनेस, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके कह रहा है देखो, खाद्य श्रृंखला से संबंधित कितने कथन असत्य हैं, how many statement is और आर इनकरेक्ट अबाउट फूड चेन. देखो आप क्या कहोगे, GFC is the major conduit of energy flow in aquatic ecosystem, बिल्कुल सही है ये। जीएफसी जो है वो मेजर कॉन्डिड्यूट है आपके किसका, एनर्जी फ्लो का, किसमें, एक्वेटिक सिस्टम में, एनसीईआरटी की लाइन है। फिर आप कहोगे source of energy in detritus food chain is not directly sun, बिल्कुल सही है, ये भी आपके क्या है, सही है। Detritus food chain may be connected to grazing food chain in somewhere, ये भी सही है, एनसीईआरटी ने दे रखा है बेटा। In grazing food chain size of organism commonly decrease, decrease नहीं होती बेटा, क्या होती है, इन आपके क्या है, डिक्रीज नहीं होती, क्या होती है, इंक्रीज। फिर आप कहोगे energy flow in grazing food chain by predation, ठीक है, एनर्जी फ्लो जो होगा आपके किसमें, प्रीडेशन में, ग्रेजिंग फूड चेन में आपके क्या है, जो भी एनर्जी का फ्लो हो रहा है वो आपके किससे होगा, प्रीडेशन से, तो ये भी आपके क्या है, ठीक है। तो आप क्या कह दोगे यहाँ, ए बी सी और ई आपके क्या है, ठीक है, और डी आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके कितना हो गया है, आपसे रॉन्ग पूछा गया है, तो रॉन्ग यहाँ ओनली और ओनली आपके कितना है, एक। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके कितना हो जाएगा, एक, ठीक है बेटा। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, पंद्रह की तरफ। पंद्रह है, नीचे दी गई सूची में कितने क्षेत्र प्राथमिक अनुक्रमण का उदाहरण प्रदर्शित करते हैं। In given list the given in the list given below how many areas represent the example of primary succession. तो आप क्या कहोगे, अबंडेंट फार्मलैंड्स यानी कि आपके क्या है, त्यागे गए और छोड़े गए कृषि क्षेत्र। बेटा यहाँ आपको ये देखना है कि पहले सॉइल यहाँ आपकी क्या नहीं होनी चाहिए, प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो आप इसी को देखते हुए कैलकुलेशन करें। तो example of primary succession abundant farmlands ये आपके नहीं होगा। दूसरा है बर्न और आपके क्या है कट फॉरेस्ट, ये भी नहीं होगा। न्यूली कूल्ड लार्वा बिल्कुल होगा। इसके बाद में बेयर रॉक्स बिल्कुल होगा। न्यूली क्रिएटेड आपके क्या है पॉन्ड बिल्कुल होगा। एग्रीकल्चर लैंड में अपन बार बार क्या करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, तो ये भी आपके नहीं होगा। तो क्या क्या जाएगा, newly cooled larva, bare rocks और न्यूली क्रिएटेड आपके क्या होगा पॉन्ड, यानी कि आपके कितने हो जाएंगे थ्री। तो आंसर आपके जाएगा किस, कौन सा, सेकंड। तो कौन से आएंगे यहां, थ्री आएंगे। आंसर जो है वो बेटा आपके क्या चला जाएगा, सेकंड। फिर अगर अपन बात करें किसकी, नेक्स्ट की, सोलह, अम्ल वर्षा के मुख्य अवयव निम्न में से किसके ऑक्साइड होते हैं? The major components of acid rain in oxide. भाई आपके जो आपके क्या है, एसिड रेन है, क्या कह रहे हो देखो आप, एसिडिक रेनफॉल जो है, एसिडिक रेनफॉल, उसमें आपके क्या होता है, H N O three plus आपके क्या होता है, H two S O four. तो ये आपके क्या है, नाइट्रोजन प्लस सल्फर के आपके क्या हैं, ऑक्साइड, यानी कि नाइट्रोजन और सल्फर के आपके क्या हैं, ऑक्साइड। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, सल्फर एवं नाइट्रोजन। तो सल्फर और नाइट्रोजन आ जाएगा यहां, तो यहां हो जाएगा सल्फर एंड नाइट्रोजन, यानी कि आपके कौन सा आ जाएगा आंसर, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आप बढ़े आगे, ये कह रहा है is the contribution of the German naturalist and geographer Alexander von Humboldt. तो अलेक्जेंडर वॉन हेम्बोल्ट ने आपके समझाया था क्या, ये S बराबर सी ए जेड, इन्होंने आपके किसको डिफाइन किया था, S is equals to C A Z को। बाकी आप जानते हो स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप जो है उसकी ये बेटा आपके क्या है, इक्वेशन, ठीक है। तो यहां आपके हो जाएगा कौन सा, थर्ड। इसके अलावा है उन्हें निरंतर यहाँ है they need a constant supply of energy to synthesize the molecules they require to counteract the universal tendency towards the increase in disorderness. यहीं से आ जाएगा डिसऑर्डरनेस का बढ़ना आपके क्या है, एंट्रोपी। क्या है बेटा, एंट्रोपी। और एंट्रोपी को आपके क्या है, थर्मोडायनामिक्स का सेकंड लॉ जो है वो आपके क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। तो अबव लाइंस इंडिकेट्स किसको करेंगे आपके, second law of thermodynamics in food chain. तो ये सेकंड लॉ जो है थर्मोडायनामिक्स का फूड चेन में, उसको आपके क्या करती है, ये एक्सप्लेन करती हैं। ठीक है, तो second law of thermodynamics. Next अगर अपन बात करें तो फिर आप कह रहे हो क्या, A swamp that have many aquatic plants growing in it, it suddenly polluted. As the result of the pollution, all the plants die. ठीक है, shortly after the population, which of the following would decrease in the concentration of water? ये क्या कह रहा है, एक जलमग्न दलदली क्षेत्र में अचानक प्रदूषित हो जाता है जिसमें अनेक जलीय पादप वृद्धि कर रहे हैं। प्रदूषण के परिणाम स्वरूप सभी पादप मृत हो जाते हैं। प्रदूषण के तुरंत बाद निम्न में से किसकी सांद्रता जल में आपके क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। भाई सीधी सी बात है, आप जैसे ही इसमें आपके क्या है पॉल्यूशन आपके क्या होगा, इंक्रीज होगा, तो यहाँ आपके कौन आएँगे, फंजाई और फंजाई और बैक्टीरिया। फंजाई और बैक्टीरिया आएँगे तो ये आपके क्या करेंगे, डिग्रेडेशन करेंगे, और डिग्रेडेशन कर रहे हैं तो ये O2 का क्या करेंगे, कंजप्शन। O2 को आपके क्या करेंगे, कंज्यूम करेंगे। तो आपके क्या है, O2 को कंज्यूम कर रहे हैं तो O2 का कंसंट्रेशन जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, डिक्रीज हो जाएगा। O2 का कंसंट्रेशन जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, घट जाएगा। तो यहाँ कंसंट्रेशन जो घटेगा वो आपके किसका होगा, O2 का। तो यहाँ O2 का कंसंट्रेशन जो है वो आपके क्या हो जाएगा, डिक्रीज। चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं 20 की। 20 में आप क्या कह दोगे, देखो निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके क्या है, गलत है। Which of the following statement is incorrect. फिर आप कहोगे integrated water waste treatment includes the both natural and artificial process. तो यहाँ आपके क्या है, नेचुरल और आर्टिफिशियल दोनों आपके, दोनों का आपके क्या हुआ था, यूज हुआ था। ठीक है, फिर आप कह रहे हो sanitary landfills were adopt as the substituted for open burning dams, बिल्कुल सही है। फिर आप कहोगे क्या, polyblend enhance the bitumen's water repel properties and help to increase road life, ये भी ठीक है आपके। फिर आप कह दोगे firm are responsible for the upkeep the safeguarding of air polluted areas. Firm वायु प्रदूषित क्षेत्रों की देखभाल तथा सुरक्षा के लिए आपके क्या होते हैं, जिम्मेदार होते हैं ना।
किसके लिए जिम्मेदार होते हैं बेटा ये? वाटर पॉल्यूशन जो है उसको कम करने के लिए आपके क्या है, रेस्पॉन्सिबल हैं। तो 20 का फोर्थ जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट। यहाँ एयर पॉल्यूशन की जगह आपके क्या आएगा बताओ, वाटर पॉल्यूशन। क्या आ जाएगा, वाटर पॉल्यूशन। क्या आ जाएगा, वाटर पॉल्यूशन। नेक्स्ट जो है वो है आपके आईयूसीएन एक अंतरराष्ट्रीय संगठन के क्षेत्र में कार्य कर रहा है। IUCN is the working in the field of, फिर आप कहोगे प्राकृतिक संरक्षण तथा प्राकृतिक संसाधनों के सीमित उपयोग को बनाए रखने के लिए, यानी कि natural nature conservation and sustainable use for natural resources. फिर आप कहोगे nature conservation and exploitation of natural resources, ना। फिर आपके कह रहा है क्या, nature protection and cure of corona virus, प्रकृति सुरक्षा तथा कोरोना विषाणु का आपके क्या है, उपचार। फिर है शैक्षणिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन, educational, scientific scientific and cultural organisation. तो आप क्या कह दोगे यहाँ बेटा, प्राकृतिक संरक्षण तथा प्राकृतिक संसाधनों के सीमित उपयोग को बनाए रखने के लिए, nature conservation and sustainable use of natural resources, इसमें आपके आपके क्या करता है बेटा, काम करता है। तो आंसर जो है वो आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट। ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण नहीं है? Which one is not an example of in situ conservation. तो आपके होम गार्डन्स और बॉटनिकल गार्डन्स जो हैं वो आपके कैसा एग्जाम्पल है बेटा, एक्स सीटू कंजर्वेशन का आपके क्या है, एग्जाम्पल है। तो 22 का आपके हो जाएगा क्या, फोर्थ। ठीक है। नेक्स्ट जो है, निम्न कथनों को ध्यान रखते हुए चयन कीजिए कि कौन से कथन सत्य हैं एवं कौन से कथन आपके क्या हैं, असत्य। Consider the following statement and select the correct option stating which one of the true and which ones are false. Pyramid of biomass is upright in forest ecosystem. भाई आपके क्या है, जो आपके पिरामिड होगा बायोमास का वो आपके क्या होगा, अपराइट होगा किसमें, फॉरेस्ट इकोसिस्टम में, एंड इन्वर्टेड इन ग्रासलैंड। यहां तक तो सही था लेकिन यहां आपके रॉन्ग कर दिया। जो ग्रासलैंड जो है उसमें भी आपके क्या रहेगा, ये अपराइट रहेगा, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। फिर आप कहोगे pyramid of numbers in inverted in grassland, inverted नहीं होता, दोनों ही चाहे बायोमास हो चाहे नंबर हो, दोनों ही आपके कैसे रहते हैं, अप, अपराइट रहते हैं, and upright in aquatic ecosystem. तो यहां ये आपके क्या आना चाहिए था, upright. Pyramid of energy depicts of the rate of energy flow at successive trophic level. तो आपके सही है, ऊर्जा के पिरामिड क्रमागत पोष स्तरों में ऊर्जा के प्रवाह को घटते हुए क्रम में बताते हैं, बिल्कुल सही है।
फिर है आपके ecological pyramid have no place for detritivores and decomposers though they play important role in an ecosystem. पारिस्थितिक पिरामिडों में अपरदभक्षी तथा अपघटकों के लिए स्थान नहीं है, यद्यपि यह परितंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये आपके क्या है, सही है। तो ये आपके एफ हो गया, एफ हो गया, ये ट्रू है, ये ट्रू है, एफ एफ टी टी। तो आपके कौन सा आ जाएगा यहाँ, फर्स्ट। तो तेईस का आपके कौन सा जाएगा बेटा, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन चलें तो आपके क्या है, पारिस्थितिक पिरामिड किसके लिए बनाए जाते हैं? Ecological pyramids are made for, किसके लिए बनाते हैं बेटा अपन? फूड चेन को इससे अपन क्या करते हैं बेटा, डिफाइन करते हैं। तो ये आपके किसके लिए, खाद्य श्रृंखला यानी कि आपके किसके लिए बनाए जाते हैं, फूड चेन के लिए। नेक्स्ट अपन चलें तो फिर है जैव भार के उत्पादन की दर उत्पादकता होती है जिसे दर्शाया जाता है। Productivity is the rate of production of biomass expressed in the terms of. तो किस किस टर्म्स में आप इसको एक्सप्रेस करते हो? Kilo kelvin metre square per year, kilo kelvin per metre square per year, सही है। फिर है kilo kelvin metre cube, no wrong हो गया। Gram metre inverse two year inverse one, ये ठीक है। फिर आपके gram metre inverse year inverse, ये आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो यहां आ जाएगा ए और सी, ठीक है। तो यहां आपके कौन सा आएगा, ए और सी। फिर आप क्या कहोगे, नीचे जलारंभी अनुक्रमण की कुछ अवस्थाएं दी गई हैं। Given below are the some stages of hydrarch, तो इनको आपको जमाना है। तो देखो सबसे पहले आपके कौन सी स्टेज होती है, फाइटोप्लैंक्टन स्टेज। सबसे पहले कौन सी स्टेज आएगी बेटा, फाइटोप्लैंक्टन स्टेज। तो सबसे पहले आपकी हो जाएगी क्या, फाइटोप्लैंक्टन स्टेज। फाइटोप्लैंक्टन स्टेज के बाद आपकी आ जाएगी कौन सी, सबमर्ज स्टेज। सबमर्ज स्टेज के बाद में आपकी आ जाएगी कौन सी, बोलो, फ्री फ्लोटिंग स्टेज यानी कि ई। उसके बाद आपकी आएगी क्या, रीड स्वाम्प स्टेज यानी कि बी। और बी के बाद आपकी आएगी कौन सी, ए मार्स मिडो स्टेज। कौन सी आ जाएगी, मार्स मिडो स्टेज। तो D C E B A कौन सी आएगी, D C E B A. तो यहां आपके आंसर जो है वो आपके हो जाएगा कौन सा, फर्स्ट। ठीक है बेटा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपके क्या कह रहा है, पवित्र उपवन तप्त क्षेत्र। देखो इस सेक्रेड ग्रुप्स जो हैं वो आपके पवित्र घाटियां जो हैं वो आपके क्या हैं, इन सीटू। ये भी आपके क्या है, इन सीटू। ये भी आपके क्या है, इन सीटू। ये भी आपके क्या है, वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क जो हैं वो आपके क्या हैं, एक्स सीटू। इसके अलावा सीड बैंक जो है वो भी आपके क्या हैं, एक्स सीटू, और बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो आपके क्या हैं, इन सीटू। तो it means one two three और आपके कौन सा सिक्स, ये तो इन सीटू है, और आपके फोर और फाइव जो हैं वो आपके क्या हैं, एक्स सीटू। ये आपके देख लो वन टू थ्री और four are example of in situ conservation ना भाई, आपके क्या है वन टू थ्री और सिक्स, सही है, वन टू थ्री और आपके क्या है six are example of ex situ conservation, बिल्कुल सही है। फिर आप कहोगे क्या फोर एंड आपके क्या है फाइव, तो फोर ये रहा और फाइव आ रहा, तो आपके क्या है example of ex situ conservation, ये भी सही है। सेकंड आपके फोर और फाइव एक्स सीटू के ना, सेकंड इन सीटू का है, second four five are example of in situ, तो यहाँ सेकंड, इसके अलावा आपके क्या है फोर आपके क्या है एक्स सीटू का है, तो ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे रॉन्ग। तो यहाँ सही जो है वो आपके कौन से हैं, ए और बी, तो यहाँ ए और बी आपके क्या है सही है, तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन बात करें निम्न चित्र के लिए सही विकल्प या मिलान का आपके क्या कीजिए, चयन कीजिए। Choose the correct option match for the about above. देखो ये आपके क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक आपके क्या है, प्रेसिपिटेटर है। तो पहला तो ये आपके क्या है, ए की ऑप्शन है आपके, ईएसपी है, इलेक्ट्रोस्टैटिक आपके क्या है, प्रेसिपिटेटर है, प्रिंसिपल इलेक्ट्रिक चार्जिंग पे काम करता है। तो ए जो है वो आपके क्या है, नेगेटिव चार्ज आपके क्या हो जाएगा, वायर हो जाएगा, और सी जो है भाई नेगेटिव चार्ज वायर से इलेक्ट्रॉन आएंगे, तो ये नेगेटिव चार्ज आपके क्या हो जाएंगे, पार्टिकल्स। तो आंसर आपके यहाँ हो जाएगा बेटा कौन सा, थ्री। तो यहाँ आंसर आपके जाएगा कौन सा, थ्री। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके मैच the column का, है ना, यानी कि आपको किसको कॉलम फर्स्ट और सेकंड को आपको क्या करना है, मैच करना है। तो 90 80 जो है उसमें तो आपके क्या हुआ है, देखो 90 80 में आपके हुआ था क्या, जेएफएम इंट्रोड्यूस, तो फर्स्ट का आपके क्या जाएगा थ्री। 1986 जो है उसमें आप क्या कह दोगे, यहाँ आपके क्या आया था, एनवायरमेंटल एक्ट, तो यहाँ फर्स्ट आ जाएगा। 1987 जो है वो उसमें एयर आपके क्या है, पॉल्यूशन एक्ट में आपके क्या हुआ था, चेंज हुआ था, तो आपके क्या आ जाएगा फोर्थ। 1988 जो है इसमें आपके क्या हुआ था, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी, यानी कि आपके क्या आ जाएगा यहाँ फाइव। और 1989 जो है इसमें आपके क्या आया था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो ओजोन के लिए था वो आपके क्या हुआ हुआ था, इफेक्टिव हुआ था। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके चला जाएगा थर्ड फर्स्ट फोर्थ, तो थर्ड फर्स्ट फोर्थ, फाइव और सेकंड, तो यहाँ आपके क्या चला जाएगा थर्ड।
नेक्स्ट अपन चलें तो आपके क्या है, यदि परितंत्र को बनाए रखना है तो निम्नलिखित में से कौन आवश्यक रूप से आपके क्या होने चाहिए, संरक्षित होने चाहिए। तो ये आपको पता है कि आपके क्या है, किसी भी इकोसिस्टम के लिए नेसेसरी जो होते हैं वो आपके कौन होते हैं, प्रोड्यूसर एंड डीकम्पोजर। कौन होते हैं, प्रोड्यूसर एंड डीकम्पोजर। तो यहाँ आपके क्या जाएगा, प्रोड्यूसर एंड डीकम्पोजर, उत्पादक तथा अपघटक। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, सेकंड। तो 30 जो है उसका आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट जो है 31, आप क्या कर रहे हो, जैव विविधता के संतप्त स्थल के संदर्भ में सत्य कथन को चुनिए। Choose the correct statement with respect to the hot spot of biodiversity. Initially number of hot spot आपके कितना था, 25, बिल्कुल सही है। फिर है hot spot have rich species diversity, बिल्कुल सही है। The hot spot are rich in endemism, बिल्कुल सही है। Accelerate region of habitat loss, बिल्कुल सही है। The number of hot spot in India, ये भी आपके क्या है, बिल्कुल सही है। तो सारे के सारे सही हैं, तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, 4। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है आपके निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, which of the following statement is correct. Passenger pigeon become extinct due to the co extinction, नहीं, ओवर एक्सप्लोइटेशन से हुआ था, तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। Species diversity increase from pole to equator, pole to equator जाओगे तो स्पीसीज डाइवर्सिटी इंक्रीज होगी, सही है। High trophic level in food chain are less susceptible to extinction, less नहीं होते मोर होते हैं, तो ये भी रॉन्ग है। In India the total biosphere reserve जो है वो आपके क्या है, 20 है, तो ये स्टेटमेंट भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो स्टेटमेंट सही जो है वो आपके कौन सा है, सेकंड। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं क्या, फास्फोरस चक्र के फ्लो चार्ट के संदर्भ में सही विकल्प का आपके क्या कीजिए, चयन कीजिए। तो यहाँ फ्लो चार्ट बना रखा है आपको और सही विकल्प पूछ रहा है। तो देखो आप क्या कहोगे, ए जो है एनसीईआरटी का डायग्राम है, ए जो है वो तो आपके क्या हो जाएगा, सॉइल सॉल्यूशन। ए जो है वो तो आपके क्या है, सॉइल सॉल्यूशन, सॉइल सॉल्यूशन है, ठीक है। फिर अपन बात करें बी जो है वो आपके क्या है, कंज्यूमर है, और सी जो है वो आपके कौन है, प्रोड्यूसर। तो ऐसा किसमें दे रखा है देख लो आप, ऐसा आपको दे रखा है सॉइल सॉल्यूशन, कंज्यूमर और आपके क्या है, प्रोड्यूसर। तो 33 का आंसर आपके जाएगा क्या, 4। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है जैविक कारक हैं, बायोटिक फैक्टर्स आर सभी सजीव जो अन्य जीवों को प्रभावित करते हैं, all the organisms which influence other organism, बिल्कुल सही है, इनको ही अपन क्या कहते हैं, biotic factors. Factors of atmosphere like wind which affects life, नहीं ये एबायोटिक फैक्टर हो जाएगा। Chemical factors of soil which affects life, नहीं ये भी एबायोटिक है। Physical factors of soil which affects the life, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट।
नेक्स्ट आप कहोगे क्या, एक पर्यावरण की योग्यता जो समष्टि को प्रोत्साहित करती है वो कहलाती है ability of an organism to support a population is called. इसको अपन क्या कहते हैं बेटा, बोलो। जो भी आपके न्यूट्रिशन और जो भी आपके क्या है हैबिट, आपके आवास होता है, जो कि आपके पॉपुलेशन को आपके क्या देता है, बढ़ावा देता है, एनवायरमेंट की इस क्षमता को अपन कहते हैं क्या, कैरिंग कैपेसिटी, यानी कि वहन क्षमता। क्या कह दोगे इसको आप, वहन क्षमता। नेक्स्ट जो है वो है आपके एस आकार की वृद्धि समीकरण जो है, in equation of the S shaped population of growth dn by dt is equals to Rn k minus n by k में आर आपके क्या है, रिप्रेजेंट करता है। तो आर जो है वो आपके क्या होता है, बर्थ माइनस डेथ। क्या होता है, बर्थ माइनस डेथ। और इसे अपन कहते हैं क्या, इंट्रिंसिक रेट ऑफ ग्रोथ। क्या बोलते हो बेटा, इंट्रिंसिक रेट ऑफ ग्रोथ। क्या बोल देते हो, इंट्रिंसिक रेट ऑफ ग्रोथ। ठीक है, तो यहां आप क्या कह दोगे, देखो यहां आपके आर जो है वो आपके क्या जाएगा, बायोटिक पोटेंशियल। भाई आपके क्या है, इंट्रिंसिक रेट ऑफ ग्रोथ, या इसको रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी, या फिर इसको आप क्या कह दोगे, जैवीय विभव, जैवीय सामर्थ्य, या फिर आपके बायोटिक पोटेंशियल। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा चला जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट अपन देखें निम्नलिखित में से कौन सा कार्य की अनुकूलन का एक उदाहरण नहीं है। ये आपसे पूछ रहा है कौन सा कार्य की अनुकूलन का आपके उदाहरण नहीं है। फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन का एग्जाम्पल, तो लिजार्ड इन सनलाइट, तो ये पहला ही नहीं है, ये आपके क्या है, बिहेवियरल आपके क्या है, एडेप्टेशन है। हाई एल्टीट्यूड सिकनेस फिजियोलॉजिकल है, regulation of human body temperature physiological है, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन इन कंगारू, तो ये भी आपके क्या है, फिजियोलॉजिकल है। तो आपके कौन सा आ जाएगा आंसर, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन बात करें तो देखो सी एनिमोन तथा क्लॉन मछली में अंतर संबंध के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो ये आपको पता ही है, ये आपके सी एनिमोन जो होता है ये आपके क्या है, सी एनिमोन है। ठीक है, यहां इसके टेंटिकल्स के बीच में आपके रहती है कौन, क्लाउन फिश। कौन रहती है, क्लाउन फिश। तो यहां आपके सी एनिमोन को कोई भी फायदा नहीं होगा, जबकि क्लाउन फिश जो है उसकी आपके प्रीडेटर से क्या हो जाएगी, सुरक्षा हो जाएगी। तो यहां क्लाउन फिश जो है वो आपके क्या है, बेनिफिटेड है। तो आपके क्या कहोगे, क्लाउन फिश जो है वो आपके क्या है, बेनिफिशियल। इसमें से क्लाउन फिश जो है उसको आपके क्या होगा, बेनिफिट होगा। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, third, clown fish is benefited. तो आपके 38 जो है उसमें आपके क्लाउन फिश जो है वो आपके क्या हो जाएगी, बेनिफिटेड हो जाएगी। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, थर्ड।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो 39 मोनार्क तितली, the monarch butterfly is highly distasteful to its predator bird because of the special chemicals present in its body. The butterfly acquires this chemical. कैसे एक्वायर्स करती है? तो ये आपके क्या है, अपनी कैटरपिलर स्टेज जो है उसमें एक आपके क्या है को पॉइजनस वीड जो है उसको आपके क्या करती है, खाती है। During its caterpillar stage by a feeding on a poisonous weed. Poisonous weed को आपके खाती है, उससे इस कैपेसिटी को ये आपके क्या करती है, प्राप्त करती है। तो आपके क्या हो जाएगा इसमें, सेकंड। क्या जाएगा बेटा, second. During its caterpillar stage by a feeding on a poisonous weed. फिर अगर अपन बात करें नेक्स्ट है आपके कुछ जीव, इसको आप देखो इंग्लिश के हिसाब से करें, some organism are tolerate of a wide range of salinity. तो यहां आपके क्या आ जाएगा, वाइड रेंज, क्या जाएगा यहां, wide range, wide range of salinity. किसकी, सैलिनिटी की वाइड रेंज को जिनको आप कह देते हो euryhaline, but others are the restricted to the narrow range and are called stenohaline respectively. तो यहाँ वाइड सैलिनिटी और आपके क्या आ जाएगा भाई, वाइड आपके क्या है को रेंज को सैलिनिटी को जो सहन करते हैं वो यूरीहेलाइन है, और नैरो आपके क्या है को रेंज को सहन करते हैं वो आपके क्या है, स्टेनोहेलाइन। तो आंसर बेटा आपके चला जाएगा कौन सा यहाँ, फर्स्ट। तो 40 का आंसर आपके कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट जो है निम्नलिखित में से कौन सा एक अविकल्पी संबंध नहीं है, which is not a obligatory relationship. Lichen obligatory है, माइकोराइजा ऑब्लिगेटरी है, फिग ट्री आपके वेस्ट आपके क्या है ऑब्लिगेटरी है, लेकिन कैट, कैटल एग्रेट और ग्रेजिंग कैटल जो हैं उसमें से एक को फायदा हो रहा है, एक को ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है, तो ये आपके ऑब्लिगेटरी नहीं है। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट आप कहोगे In population of an insect species show an explosive increase in numbers during rainy season. It shows, भाई आपके क्या है, जो भी आपके क्या है में ये दे, दे रखा है एनसीईआरटी में, जो आपके रेनी सीजन है उसमें इंसेक्ट की ग्रोथ बहुत तेजी से बढ़ती है। तो यहाँ जो कर्व आएगा बेटा वो आपके कैसा आएगा, जे शेप। तो population growth curve is J shaped, predators of insect population increase. फिर आप कहोगे environmental carrying capacity is minimum to support the growth, नहीं मैक्सिमम सपोर्ट करती है। Population growth curve is S shape, S shape नहीं होगा, कैसा होगा, जे शेप, ठीक है। तो नेक्स्ट यहां आप कह दोगे क्या कौन सा जाएगा, population growth curve is J shaped. तो आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, फर्स्ट, ठीक है। 42 का आपके कौन सा जाएगा, फर्स्ट।
नेक्स्ट है आपके 43, एक समष्टि के सदस्य मेंबर्स ऑफ ए पॉपुलेशन, तो आप क्या कहोगे, अंतःप्रजनन कर जनन क्षम संततियां उत्पन्न कर सकते हैं, can interbreed and produce fertile offspring, बिल्कुल सही है। तो यहाँ फर्स्ट जो है वो आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। शेयर एक common gene pool, gene pool इनका कॉमन होना ही है। फिर आप कहोगे शेयर और कॉम्पीट फॉर सिमिलर रिसोर्सेज, ये भी ठीक है। तो आप क्या कह दोगे, more than one option are आपके क्या हैं, करेक्ट हैं, एक से अधिक विकल्प जो हैं वो आपके क्या हैं, सही हैं। तो आंसर जो है वो 43 का आपके हो जाएगा कौन सा, 4। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे a process which maintains the consistency of internal body environment of organism despite varying external environmental conditions is called. भाई आपके क्या है, बाहरी एनवायरमेंटल कंडीशंस चेंजेबल हैं, लेकिन इंटरनल एनवायरनमेंट जो है कांस्टेंट बना हुआ है, तो ये आपके क्या है, समस्थापन यानी कि होम्योस्टेसिस। तो इसका आपके क्या है आंसर जो जाएगा वो आपके क्या जाएगा, फर्स्ट यानी कि आपके क्या है, होम्योस्टेसिस। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है, तुंगता रोग शरीर द्वारा संतुलित किया जाता है। Altitude sickness is managed by the body by decreasing of RBC production. ना डिक्रीज नहीं होता, क्या होता है, इंक्रीज होता है। इंक्रीजिंग द फैट ऑक्सीडेशन, इससे आपके कोई लेना देना है नहीं। फिर है decreasing binding affinity of haemoglobin, haemoglobin की बंधन क्षमता को आपके क्या है घटाकर, नहीं, ये आपके क्या होगी, इंक्रीज करके होगी O2 के साथ आपके क्या है, हीमोग्लोबिन की बंधन क्षमता जो है वो आपके क्या होगी, बढ़ेगी। डिक्रीजिंग ब्रीथ ब्रीथिंग रेट, श्वास दर आपके क्या करके घटा के, नहीं, आपके क्या है, श्वास दर जो है वो आपके क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। हीमोग्लोबिन के साथ बंधन क्षमता जो है वो तो आपके क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, लेकिन आपके क्या है मैनेज्ड बाय, अच्छा मैनेज्ड आपके क्या है, श्वास दर को आपके क्या है बढ़ाकर, सही है भाई। ब्रीथिंग रेट घटेगी नहीं, क्या होगी, बढ़ेगी। देखो क्या कह रहे हो आप, यहां सबसे पहले आपके हो जाएगा क्या, डिक्रीजिंग ऑफ आरबीसी प्रोडक्शन ना बढ़ेगा, इंक्रीजिंग ऑफ फैट ऑक्सीडेशन कोई लेना देना नहीं है, decreasing binding affinity of haemoglobin, भाई आपके क्या है हीमोग्लोबिन की जो आपके क्या है बाइंडिंग एफिनिटी उसको डिक्रीज किया जाएगा ताकि O2 फटाफट आपके क्या हो, रिलीज हो, तो सही है ये। फिर आप कहोगे क्या, decreasing breathing rate, breathing rate decrease नहीं होगी, आपके क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो आंसर आपके जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट जो है वो है आपके क्या, निम्नलिखित स्तंभों को सम्मिलित कीजिए, मैच द फॉलोइंग कॉलम्स। पहले आपके दे रखा है म्यूचुअलिज्म, तो म्यूचुअलिज्म का आपके एग्जाम्पल जो है वो आपके कौन होगा, ऑर्किड, ऑफ्रिस एंड आपके क्या है बी। तो आपके क्या हो जाएगा 5, एक आपके क्या आएगा 5 इसमें।
एक आपके क्या आ जाएगा फाइव, एक आपके क्या हो जाएगा फाइव। कॉमेंसलिज्म जो है उसका एग्जाम्पल जो है वो बेटा आपके कौन है बताओ, epiphytes on a mango branch, ठीक है, तो आपके क्या हो जाएगा इसका चार। पैरासिटिज्म का एग्जाम्पल जो है वो है ticks on dog first. Competition जो है बैलेनस एंड आपके क्या है चैथमेलस, तो आपके क्या हो जाएगा सेकंड। और आपके प्रीडेशन का एग्जाम्पल जो है स्पैरो एंड आपके क्या है एनी सीड, तो कौन सा हो जाएगा थ्री। तो पांच चार एक दो तीन ये किस में दे रखा है आपको देख लो, पांच चार एक दो तीन ये आपके किस में दे रखा है चौथे में, तो छियालीस जो है उसका आपके क्या हो जाएगा बेटा फोर। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, स्थायी रूप से बर्फ जमी हुई पार्मा फ्रॉस्ट, ये आपके वो होती है जहां आपके क्या है हमेशा बर्फ जमी रहती है। Condition is characteristic feature of hot desert biome नहीं होगा, हॉट डेजर्ट बायोम का ये कैरेक्टर नहीं है। कोल्ड डेजर्ट बायोम का ये आपके क्या है कैरेक्टर है। ग्रासलैंड का कैरेक्टर नहीं है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का कैरेक्टर नहीं है, तो ये आपके किसका आ जाएगा सेकंड। 47 जो है उसका आपके क्या हो जाएगा सेकंड। फिर है आपके नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए, पढ़ो भाई। Tropics have more species than temperate और पोलर एरियाज, बिल्कुल सही कह रहा है ये। Colombia located near the equator has near by 1400 species of birds, बिल्कुल सही है। Amazon rain forest of South Africa have largest biodiversity of planet, ये भी आपके क्या है सही है। तो इसमें सारे बेटा क्या हो गए सही हो गए, ऑल are आपके क्या हैं करेक्ट हैं, तो आंसर आपके जाएगा ऑल आर करेक्ट, यानी कि आंसर आपके जाएगा फोर। फिर आप कहोगे क्या नदी जल में जैव रासायनिक ऑक्सीजन मांग, biochemical oxygen demand BOD is in a river water. भाई आपके क्या है जैसे जैसे आप पॉल्यूटेड आप कोई भी चीज मिलाते हो तो बीओडी आपके क्या होती है बढ़ती है। Increase when sewage gets mixed mixed with the river water, बिल्कुल सही है। Remains unchanged when algal bloom occurs, नहीं। Has no relationship with concentration of oxygen in water, भाई आपके क्या है ऑक्सीजन का कंजप्शन और आपके क्या है रिक्वायरमेंट जो है वही तो आपके क्या है बीओडी है, तो ये आपके रॉन्ग हो गया। Gives a measure of salmonella in water, नहीं साल्मोनेला से कोई आपके इसका आपके रिलेशन नहीं है, तो आपके कौन सा जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट आप कहोगे ग्रीन मफलर परियोजना को कम करने हेतु सड़क के किनारे पर उग रहे पौधों को सम्मिलित करती है। Green muffler scheme involves growing green plants along road sides to reduce, ये आपके किसको रिड्यूस करती है बेटा नॉइस पॉल्यूशन को। किसको रिड्यूस करती है आपके नॉइस पॉल्यूशन को। फिर आप कहोगे क्या नेक्स्ट अपन बात करें eco sanitation, sustainable system for managing human etcetera, बिल्कुल सही है। तो आपके क्या है जो मानव उत्सर्जी पदार्थ हैं उनके प्रबंधों का सतत आपके क्या है तंत्र है।
सस्टेनेबल सिस्टम फॉर ना एग्रीकल्चर वेस्ट से इसका कोई लेना देना है ही नहीं। Sustainable system for managing industrial effluents ना। फिर आपके क्या है, sustainable system for managing biomagnification ना। इको सैनिटेशन जो है ह्यूमन एक्सक्रिएटर जो हैं उनको आपके क्या करता है, मैनेज करता है। तो 51 का आपके आंसर चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, when domestic sewage mix with the river water, जब डोमेस्टिक सीवेज को आप किसमें, वाटर में आप क्या कर रहे हो, मिक्स कर रहे हो, sewage not affect the quality of water, बिल्कुल क्वालिटी ऑफ वाटर को आपके क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। The increase microbial activities release micronutrients such as iron, ऐसा कुछ नहीं है। The increase micro microbial activities used up dissolve oxygen, बिल्कुल ये डिजॉल्व ऑक्सीजन को आपके क्या करती हैं, यूज करती हैं। तो डिजॉल्व ऑक्सीजन को ये आपके क्या करेंगे, यूज करेंगी। The river water is still suitable for drinking as impurities are only about 0.1%। नदी का जल अभी भी पीने योग्य है क्योंकि अशुद्धियां केवल 0.1% है। ये एनसीईआरटी ने आपको साफ दे रखा है, अगर इंप्योरिटी 0.1% भी हो जाती हैं तो नदी का जल आपके पीने योग्य नहीं रहता। तो यहाँ सही एक्सप्लेनेशन आपके कौन सा है, थर्ड। तो आंसर यहाँ आपके जाएगा कौन सा, थर्ड। तो यहाँ बावन जो है उसमें आपके क्या जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट जो है ओजोन के चरण, recognising the deleterious effect of ozone depletion and international efforts known as was signed. भाई आपके 1987 में हुआ था, 1989 में इफेक्टिव हुआ था, जिसको अपन कहते हैं क्या, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो आपके कहाँ हुआ था, कनाडा में। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो आपके कहाँ हुआ है, कनाडा में, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कनाडा, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें, द्वितीयक अनुक्रमण के दौरान जातियों का आक्रमण आपके निर्भर नहीं करता। During secondary succession the invasion of species not depends on the, देखो आप क्या कहोगे, मृदा की स्थिति बिल्कुल इस पे डिपेंड करेगा, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर पे आपके डिपेंड करेगा, प्रेजेंस ऑफ प्रिमिटिव सबस्ट्रेटम इस पे आपके डिपेंड करेगा, वेलोसिटी ऑफ विंड जो है इस पे आपके कभी भी डिपेंड नहीं करेगा, वायु के वेग पे आपके निर्भर नहीं होगा। तो चौपन का जो आंसर चला जाएगा वो आपके क्या जाएगा बेटा, फोर्थ। नेक्स्ट है, यदि हम if we completely remove the decomposers from an ecosystem its functioning will be adversely affected because, क्यों, डीकम्पोजर्स हटने के कारण मिनरल साइक्लिंग जो है वो आपके क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। तो मिनरल आपके क्या है, mineral movement will be blocked, mineral movement जो है वो आपके क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, इसीलिए इकोसिस्टम आपके काम नहीं कर पाएगा। खनिज परिवहन जो है वो आपके क्या हो जाएगा, अवरुद्ध, ठीक है। तो यहां आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट।
नेक्स्ट जो है डीडीटी की उच्च सांद्रता जीवों के लिए हानिकारक है, कौन सा विकल्प इस कथन से आपके संबंधित नहीं है? चीज को आप समझना, the high concentration of DDT DDT is harmful to the organism, which option is not related this statement? कौन सा नहीं, यानी कि आपके क्या है, इसको आपके क्या है एक्सप्लेन कौन सा नहीं कर रहा है, तो आपके क्या कह दोगे आप, यह पक्षियों में कैल्शियम के उपापचय को क्या करता है, बाधित करता है, बिल्कुल सही है, इससे संबंधित है। It cause thinning of egg cell, ये भी सही है। It cause premature breaking of eggs, बिल्कुल ये भी सही है। It increase the productivity by insect control, यह कीट नियंत्रण द्वारा उत्पादकता में आपके क्या करता है, वृद्धि करता है। भाई आपके ड्यूरिंग ग्रीन रिवॉल्यूशन इसका क्या किया गया था, यूज किया गया था, तो ये इस स्टेटमेंट से आपके रिलेटेड नहीं है। तो कौन सा जाएगा बेटा, फोर्थ। कौन सा चला जाएगा इसका, फोर्थ, ठीक है। फिर है नीचे, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए, read the statement given below, ठीक है। अपन स्टेटमेंटों को पढ़ते हैं तो आप क्या कहोगे, more than 70% of all species recorded are animal. भाई 70% आपके क्या है, एनिमल है, बिल्कुल सही है। The diversity of plants and animals is uniform throughout out the world, ना, ये आपके क्या है, रॉन्ग है। Speciation is the generally function of time, बिल्कुल सही है। The equation as log C plus Z log A, generally the value of Z lies the range of 0.1 to 0.2. How many of the above statement are incorrect? Incorrect कितना है, 1 है। तो आंसर आपके कौन सा चला जाएगा इसका, 1। नेक्स्ट आप कहोगे thermal power, which of the following most widely used to the remove 99% particulate matter present in the exhaust from thermal power. तो थर्मल पावर से 99% पार्टिकुलेट को आपके रिमूव कौन करता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। कौन आ जाएगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, किसमें, 58 में। नेक्स्ट जो है वो है आपके टू प्लेसेज 59 में है, two places have equal amount of rainfall, still their vegetation is different. Rainfall आपके सेम है लेकिन फिर भी आपके क्या है, वेजिटेशन क्या है, डिफरेंट है। Which option explain most appropriate this statement? तो आपके क्या है, कौन सा विकल्प इस कथन की सबसे सही व्याख्या करता है? Only moisture content in the atmosphere may be variable, ना, ओनली मॉइस्चर की थोड़ी होगा, अलग-अलग आपके क्या है, दूसरे जो आपके कंटेंट है वो भी अलग-अलग हो, हो सकते हैं। Moisture change may bring the change in soil and topography. Moisture जो है वो चेंज कर सकता है, may bring in the change in soil and topography. Moisture जो है वो टोपोग्राफी में चेंज कैसे लाएगा ना। Equal amount of rainfall, it is not only criteria for vegetation type, it affects more than one factors. वर्षा की समान मात्रा वनस्पति के प्रकार, वर्षा की समान मात्रा वनस्पति के प्रकार का एकमात्र आधार आपके नहीं होता है तथा यह एक से अधिक कारकों से आपके क्या होता है, प्रभावित होता है। बिल्कुल सही है। यहाँ थर्ड जो है मोर देन वन फैक्टर आपके इसको क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे। फिर आप कहोगे दो स्थानों की वनस्पतियां हमेशा एकदम सेम होती हैं, vegetations of two areas are always exact same. तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है। तो सही जो है वो आपके कौन सा होगा, थर्ड। तो 59 में आपके कौन सा चला जाएगा, थर्ड। फिर आप कहोगे 60, which of the following is the use of lichens in case of pollution. They, ये आपके क्या होते हैं भाई, आपके क्या हैं, लाइकेन जो हैं वो आपके किसके, SO2 pollution के आपके क्या हैं, गुड इंडिकेटर हैं। They treat the polluted water, they acts as a bio indicator of pollution. तो ये आपके क्या है, SO2 pollution के आपके क्या हैं, इंडिकेटर हैं। तो आपके क्या है, they acts as a as bio indicator of pollution. तो 60 जो है उसका आपके कौन सा जाएगा बेटा, सेकंड। ठीक है, तो यहां आपके क्या है, फिर आप कहोगे कार्बन चक्र में मुख्य भूमिका, the main role of bacteria in carbon cycle involves. तो ये आपके क्या करेगा, break down of organic compounds. तो ये आपके क्या कर देगा, break down of organic compounds. Next अगर अपन बात करें, find the wrongly matched pair. आपके रॉन्गली मैच्ड पेयर कौन सा है, endemism species confined to one region and not found anywhere else, बिल्कुल आपके सही है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें, बीओडी जो है वो आपके क्या होगा, इंडिकेटर होगा। आपके बीओडी जो है वो आपके इंडिकेटर है किसका, वाटर पॉल्यूशन का, बिल्कुल आपके क्या है सही। आपको रॉन्गली मैच ढूंढना है ना, क्या ढूंढना है, रॉन्गली मैच्ड। तो रॉन्गली मैच्ड आपके कौन सा है वो आपको देखना है। तो ये आपके सही मैच है, ये सही मैच है। Alien species parthenium to India, बिल्कुल सही है। मोस्ट प्रोडक्टिव बायोम जो है वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं, ना कि आपके सवाना बायोम। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें 63 की, the most important human activity leading to the extinction of wild life. तो आपके क्या है, वाइल्ड लाइफ एक्सटिंक्शन के लिए मोस्ट आपके क्या है, fragment and extinction of natural habitat, प्राकृतिक आवासों का विनाश एवं आपके क्या है, विखंडन। ये बायोडाइवर्सिटी लॉस का आपके प्रमुख आपके क्या था, कारण था। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके क्या हो जाएगा, temperature is most relevant ecological factor. ठीक है, वो क्यों है, which option is not suitable for given statement. Distribution of organism occur according to the temperature, बिल्कुल सही है। Temperature affects the kinetics of enzyme, बिल्कुल सही है। It affects the basal metabolism and physiological mechanism of organism, बिल्कुल सही है। Low temperature range are optimum for the survival of organism and at low temperature enzyme show maximum activity. ना एंजाइम आपके क्या हो जाते हैं, इनएक्टिव हो जाते हैं, ना कि अधिकतम सक्रियता दर्शाते हैं। तो 64 का बेटा आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है mammals from colder climate generally have shorter limbs and ear minimise to heat loss, it explain. ये आपके किसके एलन के नियम को आपके क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। तो ये नियम जो है वो आपके किसका है, एलन का आपके क्या हो जाएगा बेटा, रूल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है, which of the following is correctly match. तो इसमें से आपके करेक्टली मैच माइकोराइजा जो है मिनरल अपटेक फ्रॉम आपके क्या है भाई, आपके क्या है, कवक मूल मृदा से खनिज आपके क्या करते हैं, बिल्कुल ग्रहण करते हैं। राइजोबियम पैरासाइट्स नहीं होते। बर्ड्स एंड मैमल्स आपके क्या है, थर्मोकन्फॉर्मर्स ना, बर्ड्स आपके क्या हैं, बर्ड्स और मैमल्स आपके क्या हैं, थर्मोरेगुलेटर्स हैं, और प्लांट्स जो हैं वो आपके क्या हैं, कन्फॉर्मर्स हैं। तो आपके क्या है, रॉन्ग कौन कौन से हो गए, सेकंड रॉन्ग है, थर्ड रॉन्ग है, फोर्थ रॉन्ग है। माइकोराइजा जो है मिनरल अपटेक करेंगे कहां से, सॉइल से, तो ये बेटा आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है which one is example of morphological adaptation. Morphological adaptation का अपन को एग्जांपल देखना है। Thick layer of blubber in seal, blubber in seal में आपके क्या है, थिक लेयर फिजियोलॉजिकल है, ये भी आपके क्या है, कंगारू रेट में यूरिन एक्सक्रीशन आपके क्या है, फिजियोलॉजिकल है। स्पाइंस इन ओपंशिया मॉर्फोलॉजिकल है। फिर आप कहोगे क्या movement of desert lizard in light exposure, ये बिहेवियरल है, तो ये भी आपके क्या हो जाएगी, रॉन्ग। तो मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशन आपके कौन सा है, स्पाइंस इन ओपंशिया, कौन सा हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट आपके 68, age pyramid A B C indicates, A जो है वो आपके क्या है, एक्सपेंडिंग है, बी जो है वो स्टेबल पॉपुलेशन है, और सी जो है वो डिक्लाइनिंग पॉपुलेशन है। तो आंसर जो जाएगा वो बेटा आपके कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट। तो यहाँ आपके 68 जो है उसमें आपके आंसर जो है वो आपके कौन सा रहेगा, फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं 69 की। तो 69 में देखो आप क्या कह दोगे, सही सुमेलित युग्म को चुनिए, चूज करेक्टली मैच। तो करेक्टली मैच को देखो, प्रीडेशन जो है वो उसमें आपके क्या है, सुडो कॉपुलेशन, सुडो कॉपुलेशन आपके म्यूचुअलिज्म में आता है, रॉन्ग है। Mutualism wasp pollinator and fig inflorescence बिल्कुल सही है। फिर आप कहोगे parasitism fungal hyphae and roots आपके roots of higher plants as mycorrhiza, ये पैरासिटिज्म नहीं है, म्यूचुअलिज्म है, ये भी रॉन्ग है। Amensalism cattle egret and grazing cattle, ये कॉमेंसलिज्म है ना कि एमेंसलिज्म, ठीक है। तो आपके सही जो है वो आपके कौन सा हो गया, 69, 69 जो है उसमें आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। फिर आप कहोगे consider the given figure and choose the incorrect one, population growth curve represents. तो पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व को आपको देखना है, तो आपके ए जो है वो प्लॉट है आपके क्या है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, बिल्कुल आपके क्या है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो है इनकरेक्ट को देखना है, तो ए तो आपके क्या है, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, सही है।
B plot is logistic when resources are not limiting factors for growth. ना, यहाँ आपके k माइनस एन जो n बाई के जो है वो आपके रिप्रेजेंट्स किसको कर रहे हैं, जो आपके क्या है रिसोर्सेज जो है वो आपके क्या है लिमिटेड हैं। तो सेकंड आपके क्या है wrong. C carrying capacity K is referred with available resources in habitat place, बिल्कुल सही है। D is equals to क्या है D N upon D T R N is equation for geometric growth fashion. Geometric growth के लिए ये आपके क्या होगी इक्वेशन होगी, ये भी बिल्कुल आपके क्या है सही है। तो रॉन्ग जो है वो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, आपको क्या देखना है पैरासिटिज्म के एग्जाम्पल देखना है। देखो कितने हैं, लाइस ऑन ह्यूमन हो जाएगा सही है एक, टिक्स ऑन डॉग हो जाएगा दो, कस्कुटा ऑन आपके क्या है हग प्लांट बिल्कुल सही है ये भी हो जाएगा, बैक्टीरियोफेज वायरस है ये भी हो जाएगा चार, ब्रूड पैरासिटिज्म अंड परिजीविता हो जाएगा पांच, लाइकेन आपके नहीं है, माइकोराइजा एंड आपके क्या है नहीं है, राइजोबियम इन लेग्यूम प्लांट्स नहीं है, हेलमिंथ इन आपके क्या है ह्यूमन ये आपके हो जाएगा छह, एल्बुगो ऑन मस्टर्ड प्लांट ये आपके क्या हो गया सात। तो यहां आपके कितने आ जाएंगे सात, ठीक है, कितने हो जाएंगे यहां सात। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट अपन बात करें तो अपघटन की प्रक्रिया में आपके क्या है correct sequence of steps in process of decomposer. पहले आपके क्या होता है फ्रेगमेंटेशन, फिर लीचिंग होती है, फिर कैटाबॉलिज्म, फिर ह्यूमिफिकेशन, फिर आपके क्या होता है मिनरलाइजेशन। तो आपके क्या है 72 का आपके कौन सा आ जाएगा बेटा फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो 73, 73 में आप क्या कहोगे ह्यूमस में से निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, which of the following is not true for humification या ह्यूमस। डार्क कलर का होता है बिल्कुल सही है, कॉलोइडी नेचर है बिल्कुल सही है, it undergoes for decomposition at an extremely ना फास्ट नहीं आएगा, क्या होगा स्लो रेट होगा, it is reservoir of nutrients, ये भी आपके क्या है सही है। तो 73 का आपके क्या हो जाएगा थर्ड। हाँ बेटा नेक्स्ट आपसे बात कर रहा है ये 74 number question, mass of living matter, ठीक है, mass of living matter at trophic level in an area at any time is called. तो इसको आप क्या कह दोगे, किसी एक समय में किसी दिए गए क्षेत्र में एक पोषण स्तर पर जैव पदार्थ की मात्रा आपके क्या कहलाती है, तो इसको आप कहोगे क्या स्टैंडिंग क्रॉप। क्या कह दोगे स्टैंडिंग क्रॉप, क्या कह दोगे स्टैंडिंग क्रॉप। तो आंसर जो है वो बेटा आपके जाएगा क्या फोर्थ, इसका आंसर जो है वो आपके क्या जाएगा खड़ी फसल। तो 74 का आपके क्या चला जाएगा बेटा आंसर फोर्थ, क्या कहते हैं इसको स्टैंडिंग क्रॉप, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। फिर आप कहोगे क्या, identify the possible link A in the following food chain. तो क्या हो जाएगा, प्लांट, इंसेक्ट, फ्रॉग। फ्रॉग को आपके कौन खाता है बेटा, स्नेक। स्नेक यानी कि आपके क्या दे रखा है आपको ऑप्शन में, कोबरा। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, कोबरा, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, नेक्स्ट आपके आ जाएगा कौन सा, 76। Match the column first and second and choose the correct combination from the option. फिर आप कह रहे हो एस्चुरी, एस्चुरी जो है वो आपके क्या है, एक्वेटिक है, कौन सा एक्वेटिक, नेचुरल एक्वेटिक सिस्टम रहेगा। तो एक आपके कौन सा आ जाएगा बोलो, सेकंड। एक आपके क्या है, सेकंड। एक्वेरियम जो है वो आपके क्या है, आर्टिफिशियल एक्वेटिक सिस्टम है, तो आपके क्या आ जाएगा इसका, थर्ड। क्रॉपलैंड जो है आर्टिफिशियल टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, तो आपके क्या आ जाएगा, चार। और ग्रासलैंड जो है वो आपके टेरेस्ट्रियल क्या है, इकोसिस्टम। तो दो तीन चार एक, तो ये आपके कहां दे रखा है देखो, दो तीन चार एक, ये आपके किसमें दे रखा है, सेकंड में। तो छिहत्तर का आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट अपन चलें, in biotic community which one of the following is a specific protective device. आपके क्या है, जैविक समुदायों में निम्नलिखित में से कौन सा एक विशिष्ट सुरक्षात्मक युक्ति है। तो अपनी सुरक्षा के लिए आपके क्या है, कई जीव आपके किसका, मिमिक्री यानी कि अनुहरण का आपके क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। तो यहां आपके क्या आ जाएगा आंसर, थर्ड यानी कि मिमिक्री। नेक्स्ट जो है, the relationship between two organism in which one obtain benefits at the expense of other is called. भाई आपके क्या है, एक को बेनिफिट होगा दूसरे को मार के खा रहा है, तो इस मार के खाने वाले को आपके क्या कहोगे आप, प्रीडेशन। क्या कहोगे, परभक्षण, ठीक है। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, टू। नेक्स्ट आप कहोगे the rate of conversion of light energy into chemical energy of organic molecule is in ecosystem. भाई आपके क्या है, जितना भी लाइट एनर्जी जो है उसको केमिकल एनर्जी में बदल रहे हो, रेस्पिरेशन की यहां आपसे कोई बात नहीं कर रहा है, तो ये आपके क्या हो जाएगी, सकल प्राथमिक उत्पादकता, जीपीपी, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो यहां आपके क्या आ जाएगा ये, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे which of the following UV radiations are most harmful for organism. सबसे ज्यादा जो है वो आपके क्या है, मोस्ट आपके क्या है, हार्मफुल जो यूवी रेडिएशन होती है वो आपके कौन सी होती है, यूवीबी। कौन होती है बेटा, यूवीबी, ठीक है। तो यहां आपके आ जाएगा कौन, यूवीबी, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें तो फिर आप कहोगे स्टेनोथर्मल। स्टेनोथर्मल मीन्स आपके कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं जो आपके टेम्परेचर चेंज की वाइड रेंज को आपके सहन नहीं कर पाते। तो आप कहोगे क्या, organism which can tolerate narrow range of temperature fluctuation. तो आपके यहां आपके कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशन की आपके क्या है, नैरो रेंज को आपके क्या कर पाते हैं, सहन कर पाते हैं।
नेक्स्ट है आपके mutualism and protocooperation are. Protocooperation और म्यूचुअलिज्म दोनों आपके क्या हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव टाइप के आपके क्या हैं, इंटरेक्शन है, और पॉजिटिव टाइप पॉजिटिव टाइप है तो पॉजिटिव आपके क्या हो जाएंगे, इंटरेक्शंस। नेक्स्ट आप कह दोगे क्या, 82 की बात आपकी हो गई। 82 में पॉजिटिव पॉजिटिव एक परितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, एनर्जी का फ्लो जो है वो आपके कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल। ऑलवेज आपके कैसा होगा, यूनिडायरेक्शनल। एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में यूनिडायरेक्शनल आपके क्या होता है, फ्लो होता है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है pyramid of numbers deal with the number of, संख्या का स्तूप आपके संबंधित है, species of an in area ना, बायोमास नहीं, individuals in a trophic level. तो ये आपके क्या है, एक ट्रॉफिक लेवल में आपके क्या है, इंडिविजुअल्स के नंबर को आपके बेटा क्या करता है, एक्सप्लेन करता है। तो एक आपके ट्रॉफिक लेवल पे कितने इंडिविजुअल्स होंगे उसको ये आपके क्या करेगा, एक्सप्लेन करेगा। ठीक है, तो यहां आपके कौन सा चला जाएगा, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे क्या, the sequence of succession age. Succession का सीक्वेंस देख लो, किसमें पूछ रहा है ये, जीरो से रे में। तो सबसे पहले लाइकेंस आएंगी, फिर मॉसेज, फिर ग्रास, फिर सर्ब और फिर आपके क्या आ जाएंगी, ट्री। तो लाइकेन, मॉसेज, ग्रास, ग्रास आपके क्या है, हर्ब, शर्ब और आपके क्या है, ट्री। यानी कि आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, इसमें आपके कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे, देखो आपके यहां इस ग्राफ में आपको क्या बता रहा है, इसको बी का पूछा है, देखो आपके डी को भी बी ले रहा है, ए को भी आपके क्या ले रहा है, बी ले रहा है, और सी जो है उसको भी आपके कौन ले रहा है, बी ले रहा है। जो भी है, जो भी आपके आके रुक रहा है वो किस पे आके रुक रहा है, बी पे। तो ऐसा आपके कौन कर सकता है, सबको आपके डायरेक्टली कौन ले सकता है, डीकंपोजर। क्यों डीकंपोजर सबको आपके क्या करता है, डीकंपोज करता है। तो यहां ये जो है वो आपके क्या हो जाएगा, अपघटक हो जाएगा, डीकंपोजर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आप कहोगे क्या, which of the following is a not favourable factor for the increasing the rate of decomposition. Decomposition की रेट को आपको क्या करना है, इंक्रीज करना है, तो इसके लिए कौन फेवरेबल कंडीशन नहीं है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन रिचनेस आपकी होनी चाहिए, सही है। फिर है detritus rich in in lignin, ना लिग्निन ज्यादा हुआ तो आपके क्या है, जो भी डिकम्पोजिशन की रेट स्लो हो जाएगी। वार्म एनवायरमेंट, वार्म एनवायरमेंट जो है इसका आपके कोई भी ले, आपके क्या है, बढ़ा देगा warm environment. High soil moisture ये भी आपके क्या कर देगा, बढ़ा देगा। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा चला जाएगा, सेकंड। फिर है which one of the following is not used for the construction of ecological pyramid, यानी कि आपके निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक स्तूप को बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता। More trophic level of a same species, same species के एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल को कभी यूज नहीं करोगे, बाकी बायोमास को आप लोगे, नंबर को भी लोगे और आपके एनर्जी को भी लोगे। तो यहां आपके आ जाएगा कौन सा, फर्स्ट।
नेक्स्ट जो है ह्यूमिफिकेशन जो है वो आपके क्या है, ह्यूमस का आपके क्या होना, इकट्ठा होना, अक्यूमुलेशन ऑफ ह्यूमस जो है वो आपके क्या है, ह्यूमिफिकेशन। तो आपके कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है 90, 90 में आप क्या कह दोगे, स्तंभ ए को आपको बी से क्या करना है, मैच करना है, करो। फाइटोफेगस जो है वो आपके क्या है, प्लांट सेप को क्या करते हैं, फीड करते हैं, थर्ड हो जाएगा। डायापोज क्या है, सस्पेंडेड डेवलपमेंट की एक आपके क्या है, स्टेज है, फर्स्ट हो जाएगा। होम्योस्टेसिस आपके क्या है, यहाँ आपके maintain of constant internal environment, चार हो जाएगा। एस्टिवेशन जो है वो आपके क्या है, यहाँ ये आपके क्या है, समर स्लिप में चला जाता है, टू अवॉइड समर रिलेटेड आपके क्या है प्रॉब्लम्स। 3142 किसमें आ रहा है देखो, 3142 आपके किसमें आ रहा है, सेकंड में। यहाँ आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो आप क्या कहोगे, निम्नलिखित में से कौन से समुच्चय में समान पोषी स्तर पर पाए जाने वाले जीव सम्मिलित हैं? Which of the following set includes the organism at same trophic level? तो आपके क्या है, स्पैरो लॉइन नहीं, ग्रास हॉपर फ्रॉग स्नैक नहीं, all birds fishes and man नहीं, फिशेज, टाइगर भी आपके क्या है टॉप कंज्यूमर है, लॉइन, हॉक और पिकॉक ये सारे क्या हैं टॉप कंज्यूमर। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, फोर्थ। कौन सा जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट अगर अपन बात करें which type of food chain is important for recycling of nutrients. Nutrients की रिसाइकलिंग के लिए आपके कौन सी होती है, डीएफसी, डेट्राइटस फूड चेन। तो कौन सा आ जाएगा, सेकंड, डीएफसी यानी कि डेट्राइटस फूड चेन। नेक्स्ट अपन करें बात तो आपके क्या है, population of insect species increase in explosively during rainy season, it disappears at the end of the season due to. क्यों डिसअपियर होती है, क्योंकि संसाधनों की आपके क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। इसके अलावा अनअवेलेबिलिटी हो जाती है आपके किसकी, रिसोर्सेज की। तो रिसोर्सेज की अनअवेलेबिलिटी के कारण ये आपके क्या है, लगातार इसमें आपके क्या आता है, डिक्रीमेंट आता है। तो 93 जो है उसका आपके क्या हो जाएगा, सेकेंड। ठीक है, इसमें आप डेट्राइटस फूड चेन आपने कह ही दिया था। नेक्स्ट अपन कहें to control air pollution in Delhi at the end of 2002, CNG compressed natural gas used is necessary for many vehicles at the place of petrol or diesel because आपके क्या है, क्या कहोगे आप, CNG is low cost fuel, ठीक है, CNG availability easily as source of energy, बिल्कुल सही है। सीएनजी आपके क्या है, burn more efficiently than petrol and diesel, बिल्कुल सही है। सीएनजी जो है वो आपके क्या है, आपके मोर एफिशिएंटली आपके क्या होता है, जलता है as the compare of petrol और डीजल। तो यहाँ आंसर जो आपके जाएगा वो आपके क्या जाएगा, थर्ड। ठीक है, तो एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए अपन ने किसको, सीएनजी को आपके क्या किया था, यूज किया था। क्यों, ये मोर एफिशिएंटली आपके क्या होता है, बर्न होता है आपके किसकी तुलना में, पेट्रोल और डीजल की तुलना में। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें in terrestrial ecosystem such as forest maximum energy is available at which trophic level. Maximum energy जो मिलेगी वो आपके किस पे मिलती है बेटा, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे। जैसे जैसे आप आगे जाते हो आपके एनर्जी जो है वो आपके क्या होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। तो 95 में आपके आ जाएगा कौन सा, थर्ड। इसके अलावा अपन बात करें in primary succession age, primary succession आपके क्या है, a process that start where no living organism are there, these could be as, भाई आपके क्या है, न्यूड या नेक्ड आपके क्या होना चाहिए, एरिया होना चाहिए जहां पहले से कोई भी ऑर्गेनिज्म आपके प्रेजेंट नहीं था। तो आपके क्या हो जाएगा, आपके क्या है, a process that starts where no living organism are there, these could be are as where no living organism ever excited. एक प्रक्रिया जो वहां से प्रारंभ होती है जहां जीवित जीव नहीं है या अब तक जीवित जीवों का कोई भी अस्तित्व नहीं है। तो यहां आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, फर्स्ट। ठीक है, तो 46 में, 96 में आपके आंसर रहेगा कौन सा, फर्स्ट। नेक्स्ट जो है 97, भर लो भैया इसको। 97 में कहोगे ए जो है ये ग्रीन हाउस का दे रखा है, तो ए सी ओ टू है, फिर आपके सी एच फोर आ जाएगा, फिर सी एफ सी आ जाएगा, फिर आपके क्या आ जाएगा एन टू ओ। ठीक है, तो ए आपके सी ओ टू है, बी सी एच फोर है, सी सी एफ सी है, डी आपके क्या है एन टू ओ। तो यहां आपके कौन सा आंसर हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट अपन चलें एल्टोनियन बायोलॉजिकल पिरामिड्स इंक्लूड। ठीक है, एल्टोनियन जैविक स्तूप आपके किसको सम्मिलित करता है, leaching process of an ecosystem नहीं, फ्रेगमेंटेशन ऑफ हैबिटाट नहीं, energy flow in habitat, energy के फ्लो को ही आपके क्या करता है, इंक्लूड करता है, डीकम्पोजर्स ऑफ एन इकोसिस्टम ना इंक्लूड करता ही नहीं है। तो आपके क्या आ जाएगा 98 का थर्ड। फिर आप कहोगे which one is correct, use of nuclear energy has no any serious problems. फिर आपके क्या है भाई, आपके क्या है, सीरियस प्रॉब्लम्स रखता है, तो आपके ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Temperature of earth without green house effect क्या होगा, माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस होगा, ये भी रॉन्ग है। ओल्ड क्लाइमेटिक चेंज जो है वो है एल नीनो इफेक्ट, बिल्कुल सही है। Thickness of ozone measured in decibel नहीं, आपके किसमें करते हैं बोलो, डॉब्सन यूनिट में, किसमें करते हैं, डॉब्सन यूनिट में। तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो 99 का सही कौन सा है, थर्ड। नेक्स्ट है आपके a bird enters into the mouth of crocodile and feed on parasitic leeches. The birds get food and crocodile gets ribs of blood sucking leeches. Both the partners can live independently. Such an association जो है भाई आपके दोनों को फायदा हो रहा है और आपके क्या है, दोनों आपके फ्रीली भी रह सकते हैं। तो ऐसे रिलेशनशिप को आप क्या कहते हो, प्रोटो कॉपरेशन। क्या कहते हो बेटा, प्रोटो कॉपरेशन।
नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे which of the following is not a character of climax community. आप कहोगे a form of established of established community, बिल्कुल एस्टेब्लिश्ड आपके क्या है, कम्युनिटी है। A community near by the environmental balance, बिल्कुल सही है। A community near by the initial succession stage, ना ये क्लाइमैक्स जो है आपके लास्ट स्टेज है, ना कि initial. A community near by the final succession stage, बिल्कुल सही है। ये फाइनल ससेशन किस पे होती है, स्टेज पे होती है। तो यहाँ कैरेक्टर जो रिलेटेड नहीं है वो आपके कौन सा है, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे स्टोन लेप्रोसी। देखो एसिडिक रेनफॉल के कारण स्टोन जो है वो आपके क्या होता है, खराब होता है। जैसे ताजमहल जो है वो मथुरा रिफाइनरीज के कारण क्या हो रहा था, खराब हो रहा था, इसीलिए वहां से मथुरा रिफाइनरीज को क्या कर दिया गया है, ट्रांसप्लांट कर दिया गया है। तो आप क्या कहोगे, अम्ल वर्षा के कारण आपके क्या होना, अम्लीय वर्षा के कारण आपके संगमरमर का क्या होना, क्षरण होना, destruction of marbles due to acidic rainfall, ये आपकी होता है क्या, स्टोन लेप्रोसी। फिर आप कहोगे क्या, loss of biodiversity in a region may lead to, ठीक है, किसी भी आपके क्षेत्र में आपके क्या है, बायोडाइवर्सिटी का आपके क्या है, लॉस होना, ये आपके किसको करता है, ग्रेटर रेजिस्टेंट टू ड्रॉट, नहीं, रेजिस्टेंट टू ड्रॉट जो है उसको घटा देता है। डिक्लाइन the plant production, ठीक है, यानी कि पादप की उत्पादकता में आपके क्या होती है, कमी होती है, बिल्कुल सही है। फिर आप कहोगे डिक्रीज पेस्ट एंड आपके डिजीज साइकिल्स, यानी कि पीड़क और रोग चक्र आपके घटते नहीं है, बढ़ते हैं, ठीक है। तो decrease variability in the certain ecosystem process, कुछ पारितंत्र की प्रक्रियाओं में परिवर्तनशीलता घटती नहीं है, आपके क्या होती है, बढ़ती है। तो 103 का आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट अपन कहें ड्राइविंग फोर्स ऑफ इकोसिस्टम, क्या कहोगे, इकोसिस्टम का चालक बल है, कौन चलाता है इकोसिस्टम को, सौर ऊर्जा, कौन चलाता है, सोलर एनर्जी। तो यहां आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। फिर आप क्या कहोगे, the main difference between the six extinction and previous five extinction is the is the six extinction, छठे विलोपन और पिछले पांच विलोपनों के बीच होने वाला मुख्य अंतर है। The main difference between the sixth extinction and the previous five extinction in the sixth extinction, ये आपके क्या है, ये आपके किससे होगा, फास्ट रेट से होगा। मेनली आपके क्या है, किससे होगा, फास्ट रेट से। It mainly occurring on Iceland नहीं, it affecting only plants नहीं, it occurring at faster rate बिल्कुल सही है। Does not involve human activities, human activities इसमें इन्वॉल्व होंगी। तो आपके कौन सा चला जाएगा, थर्ड।
नेक्स्ट जो है competition for food, light and space is most severe between. भाई आपके क्या है, यहाँ आपके कंपटीशन का पूछ रहा है, भोजन, प्रकाश और स्थान के लिए तीव्र प्रतिस्पर्धा किस किस के बीच होती है, जो आपके क्या है क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज होती हैं और ये ग्रो कर रही होती हैं आपके किसमें, सेम हैबिटेट में। तो आप क्या कहोगे, closely related species which growing in same habitat. कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। फिर आप कह रहे हो क्या, 107, ठीक है, 107 में आप कहोगे the term the evil quartet is related to, आपके शब्द एविल क्वाड्रेट का संबंध किससे है, भाई आपके क्या है बायोडाइवर्सिटी लॉस के जो मेन फोर कॉजेज जो हैं उनको अपन क्या कहते हैं, एविल क्वाड्रेट। तो आप क्या कहोगे, वन हानि के चार प्रमुख कारण, four major causes of forest loss, नहीं, जनसंख्या विस्फोट के चार कारण, four major causes of population explosion, नहीं, four major causes of air pollution, नहीं, four major causes of biodiversity loss. Biodiversity loss के आपके क्या हैं प्रमुख आपके चार कारण, इनको अपन क्या करते हैं इसमें इंक्लूड। तो 107 का क्या आ जाएगा, 4। Which one is correctly matched, क्या कहोगे आप, देखो सार्क तथा चूसक मछली, यानी कि आपके क्या है सार्क एंड सकरफिश, ये सार्क एंड सकरफिश जो है वो आपके क्या है पैरासिटिज्म है, गलत है। यूट्रोफिकेशन पोटेशियम और नाइट्रोजन ना, फास्फोरस और नाइट्रोजन से होता है। फिर है आपके क्या है ऑर्गेनिक, आपके क्या है ऑर्गेनिक फार्मिंग रमेश चंद्र डागर, सही है। चिपको मूवमेंट जो है वो आपके कब हुआ था, 1974 में, तो ये भी आपके क्या है रॉन्ग है। तो यहाँ 108 जो है उसका आपके क्या हो जाएगा 3। फिर आप कहोगे Calotropis does not allow to any cows and goats to browse around by release. Calotropis किसके विमुक्तिकरण से किसी भी गाय और बकरियों को चरने की अनुमति नहीं देता है। ये आपके क्या छोड़ता है, कार्डियक ग्लाइको, आपके क्या है, क्या छोड़ता है ये, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स। क्या रिलीज करता है बेटा, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स। तो कौन सा जाएगा 109 का 3। फिर आप कहोगे the percentage salinity in a hyper saline lagoon, तो आपके क्या है हाइपर सेलाइन लगून जो है उसमें आपके क्या है जो परसेंटेज होता है सेलिनिटी का वो आपके कितना है, मोर देन आपके क्या है 100%। क्या हो जाएगा, मोर देन 100%। उसके बाद अपन बात करें migration and suspension are two alternatives for same organism which faces. प्रवास और निलंबन उन सभी प्रकार के जीवों के लिए दो विकल्प हैं जो स, जो आपके सामना कर रहे होते हैं। तनावपूर्ण परिस्थितियां अगर आपके क्या हों, कम समय के लिए हों, तो माइग्रेशन और सस्पेंशन इनका आपके क्या है, एक इलाज है। तो stressful conditions for short duration, तो आप क्या क्या आ जाएगा, stressful conditions for short duration.
नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे which of the following is wrong with respect to the Rauwolfia vomitaria, तो आप क्या कहोगे, फाउंड इन हिमालयन रेंज, बिल्कुल हिमालयन रेंज में पाया जाता है। फिर है मेडिसिनल प्लांट है, बिल्कुल सही है। Species diversity is not term terms of potency and concentration of reserpine, ना स्पीसी डिसर आपके क्या है डाइवर्सिटी अपन क्या है जो कंसंट्रेशन ऑफ रेसरपाइन और आपके टर्म्स ऑफ पोटेंसी में अपन लेते हैं, तो ये रॉन्ग हो गया। रेसरपाइन इस पौधे द्वारा उत्पादित एक सक्रिय आपके क्या है रसायन है। Reserpine is an active chemical produce by this plant, बिल्कुल सही है। रेसरपाइन जो है वो आपके क्या है केमिकल है जो इस प्लांट से आपके क्या किया जाता है उत्पादित किया जाता है। तो आप क्या कहोगे इसके रेस्पेक्ट में आपके क्या है रॉन्ग कौन सा हो गया, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात कर रहे हैं 113। देखो इसमें आप क्या कह रहे हो, विच ऑफ द फॉलोइंग, क्या पूछ रहे हैं, which of the following is not a region that accounts for greater biodiversity in tropics, यानी कि आपके ट्रॉपिकल रीजन में ग्रेटर बायोडाइवर्सिटी का रीजन इनमें से कौन सा नहीं है। तो availability of more solar, solar energy सही है, ये रीजन है। मोर निके स्पेशलाइजेशन, बिल्कुल यहाँ मोर निके स्पेशलाइजेशन होता है। More time for species diversification, बिल्कुल सही है, स्पीसीज डाइवर्सिफिकेशन के लिए मोर टाइम मिलता है। फिर है more seasonal variations in environmental factors, नहीं, मोर सीजनल वेरिएशंस नहीं होते। यहाँ क्लाइमेटिक कंडीशंस लगभग आपके क्या रहती हैं, स्टेबल रहती हैं, एक जैसी बनी रहती हैं, तो यहाँ ज्यादा सीजनल वेरिएशंस बेटा नहीं होते हैं। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ, पर्यावरणीय कारकों में अधिक मौसमी बदलाव, ये आपके क्या हो जाएगा, रॉन्ग। तो आंसर जो आपके चला जाएगा वो आपके चला जाएगा कौन सा, फोर। तो फोर्थ जो है वो आपके क्या होगा बेटा, यहाँ रॉन्ग होगा। नेक्स्ट आप कहोगे खंडन, भाई आपके क्या है, निम्न स्तंभ का मिलान कीजिए, मैच द कॉलम। फ्रेगमेंटेशन आपके क्या होता है बताओ, जो भी डेट्राइटस जो होते हैं इसको आपके क्या कर देंगे, तोड़ देंगे, तो आपके क्या है, ए का क्या हो जाएगा, फोर्थ। फिर humification leads to the accumulation of dark coloured atmosphere, तो बी का आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट। सी कैटाबॉलिज्म, बैक्टीरिया और फंगल एक्टिविटीज होंगी, तो सी का आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। लीचिंग जो है वो आपके क्या है, वाटर सॉल्युबल इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स आपके कहाँ चले जाएंगे, नीचे। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, फोर्थ, ठीक है। फिर आप कहोगे ozone layer is destroyed by, भाई आपके क्या है, large number of AC and refrigerators जो हैं इसको आपके क्या करेंगे, डिस्ट्रॉय करेंगे, ठीक है। तो large number of AC and refrigerators इसको आपके क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय। हाँ बेटा 116 में आप क्या कहोगे, eco sand toilets are used in area of Kerala and Sri Lanka, बिल्कुल सही है।
Water prevention and control of pollution act 1974 में दिया गया, बिल्कुल सही है। नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी आपके क्या है 1988 ऑफ इंडिया हैज रिकमेंडेड 67% फॉरेस्ट कवर प्लेन्स नहीं हिल्स पे था, रॉन्ग है। फिर आपके the concept of joint forest management GFM introduced by by the government of India in 1971, 71 में नहीं दिया गया था, तो यहाँ आपके रॉन्ग हो जाएंगे सी और डी, तो सही आपके कौन है ए और बी, तो आंसर आपके चला जाएगा क्या थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्या, select the mismatched catalytic converter, unburned hydrocarbon CO2 and आपके क्या है H2O, आपके क्या है सही है ये तो। Electrostatic precipitator removes more than 99% particulate matter, बिल्कुल सही है। फिर है scrubber removes gases like CO, CO को आपके रिमूव नहीं करता। एसिड रेंस जो है वो आपके क्या है स्टोन लेप्रेसी करेगी, बिल्कुल सही है। तो आपके कौन सा हो जाएगा रॉन्ग 117 का थर्ड। फिर है 118 the fine powder of recycled modified, भाई प्लास्टिक से आपके क्या है कौन सा फाइन पाउडर बनाया गया था आपके, तो आपके कौन सा था ये आपके पॉली ब्लेंड, पॉली ब्लेंड जो है वो आपके फाइन पाउडर बनाया गया था किससे, प्लास्टिक वेस्ट से। फिर अपन बात करें किसकी next, generally in a young lake water जो है वो आपके क्या होता है कोल्ड होता है और आपके क्या होता है क्लियर होता है, जो सपोर्टिंग करता है किसको, लिटिल लाइफ को, तो ये लिटिल लाइफ को आपके क्या करेगा सपोर्ट करेगा, तो इसका आपके कौन सा हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करें किसकी 120 की, which catalyst is not used in catalytic converters to reduce emission और पॉइजनस गैसेज फ्रॉम the automobiles. तो आपके यूज कौन कौन से होते हैं, प्लेटिनियम, पैलेडियम और रोहोडियम, ये तीनों तो आपके क्या होते हैं यूज होते हैं, स्ट्रॉन्शियम आपके यूज नहीं होता है। तो ओके बेटा, बहुत अच्छे से आपने क्या दिए टेस्ट दिए, एक एक चीज एक एक कॉन्सेप्ट एनसीईआरटी बेस्ड था। I hope आपने बहुत अच्छे से क्लियर किया होगा। फिर भी कोई दिक्कत आई तो आपने इसके थ्रू आपके क्या कर लिया, इसको सॉल्व कर लिया। ठीक है बेटा, तो बढ़िया रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, बढ़िया बॉस के सानिध्य में रहते हुए, फैकल्टीज के सानिध्य में रहते हुए बढ़िया मेहनत करें और आगे बढ़ें बेटा, है ना। बहुत अच्छा रिजल्ट अपन प्रोड्यूस करने वाले हैं। ओके बेटा, गुड लक, दंगल देते रहें। अगली सीरीज अपनी क्या है, दंगल है, जिसमें मेजर आपके क्या हैं, टेस्ट हैं। तो ओके बेटा, जय CLC, जय जय CLC, जय जय CLC.